कि हमारा नाथ पंथ योग पर ही आधारत है। इस पंथ के स्थापना का उद्देश्य भी हमारे नाथ जी का हादिनाथ का योग का प्रचार ही था। और इसी पंथ में पंच धुना तापने की परंपरा सद्यों पुरानी है। इसे हम हठ योग भी कह सकते हैं। आज हमारे लिए सौभाग्य की बात है कि हमारे आसरम में इस तरह का आयोजन हो रहा है। पंच धुना तापने के लिए युवा साधु आये हुए हैं। आज से पंच धुना का कारे करम प्रारंब हो गया है। गूरु गोरक्षनात सक्ति ने कि पंच धुना का कारे करम सफलता पुरवक संपन हो जाए। आदेश से पारेश आदेश ाद आदेश और उुमन हो दो कि रहा है ऱुना का का की एव